हर दास्तान के पीछे होती है कोई न कोई हकीकत चंद्रवरिक्ष की दास्तान का जन्म हुआ था एमजान की जंगल से उस तिलस्मी पेड़ की एक पंखुडी में हर बीमारी और हर श्राप का इलाज है सदियों से कई लोग उस तिलस्मी पेड़ तक पहुँचनी का रास्ता ढूंते रहें जिनमें सबसे ज्यादा मशूर थे शूरवीर टॉन हॉपेडी अगीरे जिन्होंने चंद्रवरिक्ष की पंखुडी को ढूंने की ठान ली थी लेकिन जंगल ने पंखुडी ले जाने नहीं दी इतिहास कहता है कि उनकी कोशिश नाकाम रही लेकिन दास्तान कुछ और ही कहती है कि पेड़ के रखवाले उन्हें ले गए थे और उनकी जान बचाई थी और अगीरे ने धमका के रखवालों से अमर्शूल मांगा वो नया पत्थर जो चन्द उन्हें